प्रॉफिट को कैसे दिस्टिबूट करना है इसलिए मैंने हेडिंग क्या बना दिया आपके लिए दिस्टिबूट को कैसे डिस्टिबूट किया जाएगा पार्टनस के अमांग में उनके भीच में तब when appropriations are more than profit appropriations are more than profit का क्या मतलब है मैं अभी आपको एग्जामपल लेकर समझा दो ठीके इस समस्या का हल क्या है कि अगर profit हमारे appropriations से कम हो यानि हमारी appropriations अगर ज़्यादा हो जाएं और हमारे profit कम है तो हमें क्या करना चाहिए यह चीज़ बताता है यह क्या कहता है अगर profit हमारे कम है means हमारी appropriations ज़्यादा है किसे profit से तो क्या करना है Profit को हमें क्या करना है? Distribute करना है Profit is to be distributed Among partners कैसे distribute करना है? कैसे करना है? In the ratio of appropriations मैं एक example लिता हम आपके लिए Suppose हमार question number 17 का example लो या कोई और लिरू? कोई और लिर तो फिर question number 17 का रहा हम See We have two partners A and B ठीक है? दो partners है A and B A को हमें salary देनी है 10,000 ठीक है? B को salary देनी है 20,000 रुपे Interest and capital देना है A को देना है 20,000 रुपे और इसको देना है 40,000 रुपे ठीक है? इसके बाद और कुछ लेना चाहते है हम commission ले लेते है Commission भी ले चकते हैं यह सब क्या है? यह सब किन चीज़ों के नाम लिख रहा है? यह सब appropriations है salary to partner, interest from capital to him और commission to partner इसारी चीज़े क्या? appropriations है चलिए यह और ले ले लेते हैं यह ले ले लेते हैं हम यह भी 20,000 ले ले लेते हैं और commission जो इसे मिलना है यह किवाद 10,000 मिलना है इनका total हुझे बताईए अब total कितना आ गया? सर यह हो गया 50,000 ठीके? अच्छा, इसका total कितना आ जाएगा? सर यह हो गया 60,000 70,000 ठीके? बात समझ में आती है या नहीं आती? इसका total कितना हुआ? 50,000 और B का total हुआ 70,000 अब इस एक्जामपल में यह जोड़ो देते हैं एक्जामपल मनाया है हमने मैं आपको प्रॉफिट भी बताता हुआ इस साल का प्रॉफिट कितना है बिटा प्रॉफिट हमारा केवल है 24,000 ठीके न? तो देखिए अभी situation बन गई है नहीं बनी इस साल हमें प्रॉफिट केवल कितना हुआ है 24,000 का और हमारी अप्रॉफिट कितनी बन रही है 50,000 and 70,000 ठीके? तो यह situation अप्लाई होगी है नहीं होगी? क्या है यह? वेन अप्रॉफिट अर मोर दन प्रॉफिट तो हमें क्या करना है? देखिए तो पेटा यह है इनकी रेशियो क्या हो जाएगी? 5 000 constant You can रेशियो अप्रॉपिशुन ठीक है यह रहे रैशियो अप्रॉफिट को पाठंदेंदेना है क्यों? क्योंकि हमारे काली यह दउह जैना ही नहीं सकते तो हमें तो बस profit इतना है उतना ही तो बाटेंगे appropriation है ना appropriations को तो उतना ही कह सकते हैं ठीक है ना हम क्या करें इस profit को हम बाट दें partners में ठीक है तो इस ratio में बाटते हैं तो X को क्या मिल जाएगा और Y को स्वारी X को का मैंने A को क्या मिलेगा और B को मिलेगा क्या और मैंने concept भी बताया, अगर ऐसी situation है राइस होती है, जहाँ पर आपके पास appropriations जादा है, आपके profit से तो हमें क्या करना है, हमें अपने profit को distribute कर देना है, इन ratio of appropriations, तो हमारा profit कितना है, हमारा profit तर 24,000, ठीक है, यह कितना आगे, 7 is to, ratio क्या आगी थी, sorry, 5 is to 7 है, यहाँ पर क्य आगया वही, 24,000, और ratio क्या आगी, 7 is to 12, ठीक है न, चलिए, अब distribute कर दें इसे, यह आगया 2 से, यह आगया 10,000 रुपे, और यह भी, यह कितना आगया, 14,000 रुपे, ठीक है, बात समय गाई, तो आपने profit distribute कर दिया, आप इस profit को क्या गरेंगे, 10,000 इस profit में से, 24,000 में से, 10, 10,000 A को देंगे, और 14,000 B को देंगे, क्यों दे रहे हैं ऐसा, क्योंकि हमारा profit इतना है यह इतना है यह इतना वह appropriation मांग रहे है, तो हमारे पास solution क्या है, हम तो मैं से profit को दे सकते हैं हमने, तो हमने क्या किया, house profit को उनकी ratio of appropriation में बाट दिया, मैंने आपके पास 3-4 हम दोनों को club करके ratio निकाल लेजिए, हुसनता है, एक ही हो, तो सिधा ratio भी कर जाएगी, ठीक है, तो अब हम अपने question पर आते हैं, यह बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, आप हम आ गई चलते हैं, अब हमने question number 17 को pick करते हैं, और वहाँ पर इसे apply करते हैं, ठीक है, यह concept, इसी concept को apply करने वाले हैं, यह question में, yes, so question number 17, question 17 says, x and y are partners in a ratio of 3 is to 2, हमारे पास दो partner है, x and y, इनकी profit sharing ratio क्या है, 3 is to 2, then they have given us with a capital of 10 lakh and 5 lakh respectively, शाब में उनने अब एपरी capital भी दे रखिये, capital कितनी है बेटा, 5, sorry, 10 lakh and 5 lakh, ठीक है, आगे क्या जायते है, as per the partnership deal, they are to be allowed interest and capital at the rate 8% पर रहा है, हमें क्या देना है हुने, हमें देना है, interest on capital, ठीक है, 8% पर रहन, 8% पर रहन, हमें interest देना है हुने, आगे question क्या कहते है, the net profit for the year ended 31st March 2016, before providing interest and capital, amounted to 45,000, show the distribution of profit, अच्छा हमारा profit कितना है इस साल कब, profit है rupees, 45,000, ठीक है, अब देखे, ये case apply भी होता है नहीं होता है, means, क्या हमारी appropriations profit से जादा है, चलो एक बार appropriation यानि interest on capital, calculate करकर देख लेते, चलो, तो हम solution start करते है, solution, working note number 1, calculation of interest on capital, ठीक है, X के रहे निकाल लेते हैं और Y के रहे निकाल लेते हैं, 10 lakh, into 8%, 5 lakh, into 8%, ठीक है, ये कितना आ गया, 80,000 rupees, ये कितना आ गया, 40,000 rupees, total कितना आ गया, 1 lakh, 24,000 rupees, ठीक है, अब आप खुद compare कीजिए, देखिए, क्या आपकी appropriations आपके profit से जादा नहीं हो गई है, तो हमें क्या करना है, हमें इन appropriations को किस ratio में बाट देना है, इस appropriation को, sorry, हमारी profit को किस ratio में बाट ना है, इन ratio के appropriations, appropriations के ratio क्या आ गई, appropriations किसा ratio आ गई, 2 is to 1, 2 is to 1 कैसे निकाला है, देखो, 8 is to 4 है, 8 is to 4 को 2 से डिवाइड करो, को उसे भी two से Divert करो क्या इंग दोनों को फोर से टिवाइड कर दो eight to four eight is two four को आप four से Diviade करो तो four से डिवाइड किया तो two और इसको four से divide किया तो बन तो दोनों में से कोई भी आप अप्रोपिशन की रेश्यो मान सकते हैं एक एंजार आने वाला है दोनों से ठीक है अब इस्ट्रिबूट करते हैं प्राफिट को ठीक है डेस्ट्रिबूट करते मैं पीमेर अले अप्रोपेशन एक बनाकर अंग ठीक है बीटा हम क्या कर रहा है profit को distribute कर रहा है partners के बीच ने ठीक है ratio of appropriation में पता है 2 is to 1 है इस question में जब आप इसका solution करेंगे तो इस note डालना जरूरी है क्योंकि appropriations जादा है profit से इसलिए हम क्या कर रहा है profit को distribute कर रहा है in the ratio of appropriations ठीक है तो हमारा X को क्या मिलेगा X को मिलेगा profit है 45,000 और Y को क्या मिलेगा appropriation की ratio में तो appropriation के ratio में X को क्या मिलना है 2 is to 3 और इसे क्या मिलना है 1 is to 3 यानि X को कितना मिल जाएगा 30,000 रूपीज और Y को कितना मिल जाएगा 15,000 रूपीज चीज समझने आईए आपको ठीक है यह किसली किया हमने क्योंकि हमारी appropriations जादा थी हमारे profit से तो हमारे पास कोई option नहींगा we had to apply this concept and accordingly we have distributed our profit in this ratio ठीक है चलिए फिर भी आप इसे कोई doubt आए इस question में किस relation मेरा complete हो गया है आपको अगर कोई doubt आदा प्लीज मुझे आप comment column में ज़रूर लिखीगा ठीक है ताकि वागी किसी बच्चे को भी doubt हो तो तो clarify कर जाए ताकि आप मुझे whatsapp कर सकते हैं ठीक है को आपना जुरूर दुबारा देता हम आपनों को ठीक है मां contact number is you can contact me on 92610777 यानी 4x7 926100777 आप मुझे whatsapp कर सकते हैं call कर सकते हैं अगर आपको कोई भी issue है accounts are related ओके ठीक है आप इसलिक लिजे खेर हम आगी चलेगे आपको कर सकते हैं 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 आपको कर सकत